नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Nai Umang में। तो आज हम इस वीडियो के माध्यम से बात करने वाले हैं, अभी हाल ही में आईओसीएल ने एक नई भर्ती का Notification जारी किया है और वो किस चीज़ का है, IOCL junior engineer assistant recruitment 2023 का Notification आपका जारी कर दिया गया है, जिसके अकॉर्डिंग अगर बात करें तो आपसे टोटल 500 प्लस पदों के लिए भी ऑनलाइन आवेदन वो आपसे आमंत्रित किए गए हैं। तो इस वीडियो के माध्यम से हम डिस्कस करने वाले हैं कि IOCL junior engineering assistant का सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा, IOCL junior engineering assistant का Exam Pattern क्या होगा, IOCL junior engineering assistant का Syllabus क्या रहेगा, IOCL junior engineering assistant की Salary क्या रहेगी, और भी बहुत सारी बातें जो आपके मन में IOCL junior engineering assistant online application form 2023 के बारे में जितने भी आपके डाउट बने हुए हैं वो सारे डाउट इस वीडियो के माध्यम से डिस्कस करने वाले हैं। अगर आपके मन में कोई डाउट रह जाता है या फिर कोई चीज़ समझ में नहीं आती है तो आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन का लिंक मिल जाएगा, आप उस पर क्लिक करके वहाँ से सारी जानकारी देख सकते हो। इसके अलावा आप नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो, आपकी तुरंत सहायता की जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं आज की जानकारी को। जानकारी किस चीज़ के बारे में है, IOCL junior engineer assistant and junior material assistant vacancy 2023 का Notification आपका जारी कर दिया है। इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन लिमिटेड यानी आईओसीएल ने विभिन्न पदों पर भर्ती के लिए एक अधिसूचना जारी की है। इस अधिसूचना के अनुसार आईओसीएल ने junior engineer assistant and junior nursing assistant और जूनियर मटेरियल असिस्टेंट की कुल 513 पदों पर ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए हैं। योग्य और इच्छुक उम्मीदवार 1 मार्च 2023 से 20 मार्च 2023 तक अधिकारिक वेबसाइट के माध्यम से IOCL junior engineering assistant भर्ती 2023 के लिए आवेदन कर सकते हैं। यहाँ हम IOCL junior engineering assistant online form 2023 के अन्य विवरण जैसे कि इसके लिए आयु सीमा क्या रहेगी, शैक्षणिक योग्यता क्या रहेगी, सिलेक्शन प्रोसेस क्या होगा, आवेदन शुल्क क्या रहेगा, इसका Exam Pattern क्या रहेगा, इसका Syllabus क्या रहेगा, इसके लिए आवेदन कैसे करें आदि के बारे में विस्तृत रूप से चर्चा करेंगे। तो चलिए सबसे पहले अपन बात करते हैं IOCL vacancy डिटेल के बारे में। तो IOCL vacancy डिटेल के बारे में अगर बात करें तो जूनियर इंजीनियरिंग असिस्टेंट फोर्थ की अगर बात करें तो प्रोडक्शन में दो सौ छियानवे पोस्ट है। जूनियर इंजीनियरिंग असिस्टेंट फोर्थ की अगर बात करें तो पी एंड you में पैंतीस पोस्ट है। Junior engineering assistant fourth electrical, junior technical assistant fourth, junior engineering assistant fourth P and U O and M में अगर बात करें तो पैंसठ पोस्ट है। इसके अलावा अगर बात करें junior engineering assistant fourth mechanical और जूनियर टेक्निकल असिस्टेंट फोर्थ की अगर बात करें तो बत्तीस पोस्ट है। Junior engineering assistant fourth instrumentation और junior engineer technical assistant fourth की अगर बात करें सैंतीस पोस्ट है। इसके अलावा अगर बात करें junior quality control analysis fourth की तो उनतीस पोस्ट है। जूनियर इंजीनियरिंग असिस्टेंट फोर्थ के फायर एंड सेफ्टी में तो चौदह पोस्ट है। जूनियर मटेरियल असिस्टेंट फोर्थ की अगर बात करें तो चार पोस्ट है।
इसके अलावा जूनियर नर्सिंग असिस्टेंट की अगर बात करें तो एक पोस्ट है। इस तरह से आपसे टोटल अगर बात करें तो पाँच सौ तेरह पदों पर अभी ऑनलाइन आवेदन वापसी आमंत्रित किए गए हैं। चलिए बात कर लेते हैं इन पदों के लिए आपकी शैक्षणिक योग्यता क्या रखी गई है। शैक्षणिक योग्यता के बारे में अगर बात करें तो जूनियर इंजीनियरिंग असिस्टेंट और अदर पोस्ट की अगर बात करें तो कैंडिडेट के पास डिप्लोमा होना चाहिए संबंधित डिसिप्लिन से, या फिर बीएससी इन संबंधित ट्रेड से होना चाहिए, फिर आईटीआई आपने कर रखी हो। जूनियर नर्सिंग असिस्टेंट की अगर बात करें तो आपके पास चार साल का बीएससी नर्सिंग किया होना चाहिए, या फिर तीन साल का डिप्लोमा होना चाहिए नर्सिंग एंड मिडवाइफरी या फिर गायनेकोलॉजी एंड ऑब्स्टेट्रिक में, तो आप जूनियर नर्सिंग असिस्टेंट के लिए अप्लाई कर सकते हो। चलिए बात करते हैं एज लिमिट के बारे में। एज लिमिट के बारे में अगर अपन बात करें तो मिनिमम एज आपकी अठारह वर्ष होनी चाहिए और मैक्सिमम एज आपकी छब्बीस वर्ष हो सकती है। इसके अलावा जो आपको सरकारी नियमों के साथ सरकारी नौकरी में आयु सीमा में छूट दी जाती है, वो छूट आपको यहाँ पे भी प्रदान की जाएगी। चलिए बात करते हैं इंपॉर्टेंट डेट के बारे में। इंपॉर्टेंट डेट के बारे में अगर बात करें तो स्टार्टिंग डेट क्या आपकी एक मार्च दो हज़ार तेईस से आपका IOCL जो जूनियर असिस्टेंट का आपका जो फॉर्म भरना शुरू होगा। लास्ट डेट आपकी बीस मार्च रखी गई है। अगर बात करें last date send to hard copy, अगर आप हार्ड कॉपी भेजना चाहते हो, ऑफलाइन भरवा रहे हो, तो आप उन्नीस अप्रैल से लेकर बीस बीस अप्रैल तक आप क्या है इसमें भेज सकते हो। इसके अलावा अगर बात करें Result की, तो Result आपका बताया जा रहा है कि पंद्रह मई दो हज़ार तेईस को घोषित किया जाएगा। तो पंद्रह मई दो हज़ार तेईस को घोषित किया जाएगा, इसका मतलब है कि अप्रैल में आपका एग्जाम हो चुका होगा। लगभग बीस से पच्चीस के बीच आपका एग्जाम हो जाएगा। पंद्रह मई तक आपका Result है जारी कर दिया जाएगा। एप्लीकेशन फीस की अगर बात करें तो जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी डेढ़ सौ रुपये फीस रखी गई है। एससी, एसटी और पीडब्ल्यूडी की अगर बात करें तो आपकी कोई फीस नहीं लगेगी। जिन उम्मीदवारों की फीस लगने वाली है उनको अपनी फीस का भुगतान ऑनलाइन माध्यम से करना होगा, जैसे कि डेबिट कार्ड हो गया, क्रेडिट कार्ड हो गया, नेट बैंकिंग हो गया आदि के माध्यम से आप अपनी फीस का भुगतान कर सकते हो। अब बात कर लेते हैं IOCL का सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा। तो IOCL selection process के बारे में अगर बात करें, सबसे पहले इसमें आपका रिटन एग्जाम होगा, उसके बाद आपका स्किल या फिर प्रोफिशिएंसी या फिर फिजिकल टेस्ट रहेगा। इन दो चरणों से गुजरने बाद ही आपको फाइनल सिलेक्शन है वो दिया जाएगा। चलिए बात करते हैं कि IOCL का जो आपका रिटन टेस्ट होगा उसका Exam Pattern क्या रहेगा। तो IOCL engineering assistant का आपका Exam Pattern क्या रहने वाला है, इसकी अगर बात करें तो इसमें आपका पेपर दो पार्ट में होगा। पार्ट फर्स्ट में आपका जिस भी ट्रेड के लिए आपने अप्लाई किया है, जिस भी पोस्ट के लिए अप्लाई किया है, उससे संबंधित आपके पिचहत्तर क्वेश्चन आएंगे, पिचहत्तर नंबर का आपका पेपर आएगा। ये पार्ट आपका ए रहेगा। पार्ट बी में अगर बात करें तो पच्चीस नंबर का रहेगा। इसमें क्या क्या आएगा, इसमें आ जाएगा जनरल एप्टीट्यूड आएगा, रीजनिंग आएगा, इंग्लिश, न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड और जीके। ये चार सब्जेक्ट आपके यहाँ पे आने वाले हैं। इसमें अगर बात करें तो ये आपका पच्चीस नंबर का पेपर होगा, पच्चीस क्वेश्चन आपके पूछे जाएंगे। पेपर को हल करने के लिए, दोनों पार्ट को हल करने के लिए आपको नब्बे मिनट का समय दिया जाएगा। टोटल सौ प्रश्न आने वाले हैं, सौ ही क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे, सौ ही नंबर का होगा, नब्बे मिनट का आपको समय दिया जाएगा। अब बात करते हैं थोड़ी IOCL जूनियर असिस्टेंट का आपका जो पेपर है उसके बारे में अगर बात करें तो लिखित परीक्षा आपकी 100 नंबर की होगी, एमसीक्यू टाइप के प्रश्न होंगे, 100 क्वेश्चन होंगे। परीक्षा में दो आपका क्या पार्ट रहेगा, अर्थात इंजीनियरिंग अनुशासन और सामान्य योग्यता, यानी पार्ट ए में आपके इंजीनियरिंग से संबंधित क्वेश्चन पूछे जाएंगे, पार्ट बी में आपके सामान्य योग्यता से संबंधित यानी जनरल स्टडी संबंधित क्वेश्चन पूछे जाएंगे। कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है। लिखित परीक्षा के लिए नब्बे मिनट का आपको समय दिया जाएगा। अब बात कर लेते हैं कि IOCL junior engineering assistant का आपका Syllabus क्या रहेगा। Syllabus की अगर बात करें तो पार्ट बी की अपन बात करें, पार्ट ए तो आपने जो पढ़ा होगा वही आपसे पूछा जाएगा, जिस भी सब्जेक्ट से आपने इंजीनियरिंग कर रखी है उससे संबंधित क्वेश्चन आने वाले हैं। पार्ट बी के जो आपके 25 क्वेश्चन आने वाले हैं उसमें अगर बात करें तो इसमें आएगा alphabet, word lesson, calendar, cause and effect, clock, coding decoding, data sufficiency, decision making, direct distance reasoning और काउंटिंग फिगर से संबंधित आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे। अगर बात करें इंग्लिश का Syllabus क्या रहेगा तो इंग्लिश में आ जाएगा idiom and phrases, verb, conditional sentence, noun, article, voice, odd man out, match the following adverb और क्लोज स्टेट से संबंधित आपके क्वेश्चन इसमें पूछे जाने वाले हैं। अब बात करते हैं आपका जीके का, तो जीके में क्या क्या आने वाला है। जीके में आ जाएगा आपका algebraic equation, comprehension of quantity, इसके अलावा data sufficiency, mixture and alligation, percentage, number series, number system, partnership और सिंप्लीफिकेशन एंड अप्रोक्सीमेशन से संबंधित आपके क्वेश्चन इसमें पूछे जाएंगे। तो ये आपका Syllabus हो गया। इसके अलावा जो आपका मैथमेटिक आएगा उसमें आपका सारा अर्थमेटिक आएगा। अर्थमेटिक में आपके जो सात दस से एक टॉपिक है, जैसे कि पार्टनरशिप हो गया, average, ratio, proportion, mixture and regression हो गया, एज से संबंधित क्वेश्चन हो गए। इसके अलावा जो आपका मेंसुरेशन भी इसमें आ जाएगा एक आधे क्वेश्चन, वो सारे टॉपिक इसमें पूछे जाने वाले हैं। बेसिक मैथमेटिक आपका इसमें आने वाला है। अब बात करते हैं जब आपका फाइनल सिलेक्शन हो जाएगा तो आपकी Salary क्या रहेगी। तो IOCL junior engineering assistant की Salary बारे में अगर अपन बात करें तो आपकी Salary है वो पच्चीस हज़ार रुपये से लेकर एक लाख पाँच हज़ार रुपये पर मंथ के हिसाब से आपको Salary है वो दी जाने वाले है। तो आपको बहुत अच्छी Salary दी जाएगी। अगर आप योग्यता रखते हो तो आप इसके लिए जरूर अप्लाई करें। तो ये तो थी आपकी एक छोटी जानकारी जिसके माध्यम से हमने डिस्कस किया कि अभी हाल ही में आईओसीएल ने जूनियर इंजीनियर की भर्ती का Notification वो जारी की है। साथ में डिस्कस किया कि IOCL junior engineering assistant का Selection Process क्या रहेगा, IOCL junior engineering assistant का Syllabus क्या रहेगा, इसका Exam Pattern क्या रहेगा, इसकी Salary क्या रहेगी, और भी बहुत सारी बातें जो आपके मन में IOCL junior engineering online application form 2023 के बारे में जितने भी आपके डाउट थे वो सारे डाउट हमने यहाँ पे क्लियर कर दिए। आशा करते हैं हमने आपको जो जानकारी प्रोवाइड करी वो आपको अच्छी लगी है, समझ में आई है। अगर जानकारी अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। अगर आप चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और साथ में आपको एक बेल आइकन दे रखे उसको आपको प्रेस कर लें ताकि जब भी कोई नई जानकारी डाला जाए आपके पास उसका Notification आ जाए और आप जल्द से जल्द के वो जानकारी ज्वाइन कर सको। तो आज की जानकारी बस इतना ही, मिलते हैं एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।